पानीपत की तीसरी लड़ाई। पानीपत में दोनों सेनाओं के बीच 14 जनवरी 1761 को घमासान युद्ध शुरू हुआ था। पानीपत हरियाणा में पड़ने वाला एक छोटा सा जिला है, जो करनाल लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत आता है और देश विदेश में अपने हैंडलूम के लिए प्रसिद्ध है। मात्र छप्पन स्क्वायर किलोमीटर क्षेत्रफल में फैले इस जिले में तीन ऐसे युद्ध लड़े गए, जिन्होंने भारत का इतिहास बदल दिया। यहाँ सन 1526, 1556 और 1761 में तीन महत्वपूर्ण युद्ध लड़े गए थे। इन सभी लड़ाइयों का इतिहास में अपना महत्व है। यहाँ पर हम आपको पानीपत की तीसरी लड़ाई के बारे में बताने जा रहे हैं, जो वर्ष 1761 में मराठा सेनापति सदाशिव राव भाऊ और अफगान शासक अहमद शाह अब्दाली की सेना के बीच लड़ी गई थी। जाने इसकी शुरुआत कैसे और क्यों हुई और पानीपत के तीसरे युद्ध में हुई कुछ महत्वपूर्ण घटनाएं कौन-कौन सी थीं। इसलिए लड़ा गया पानीपत का तीसरे युद्ध। मुगल साम्राज्य के सबसे ताकतवर सम्राट में से एक औरंगजेब की मृत्यु के बाद मराठों ने अपना वर्चस्व बढ़ाना शुरू कर दिया। मराठों ने दक्कन में कई क्षेत्रीय राज्यों पर कब्जा करने के साथ भारत के एक बड़े हिस्से पर अपनी पकड़ बना ली। वहीं नादिर शाह द्वारा भारत पर आक्रमण से मुगलों का पतन तेज हो गया था, जिसने 1739 में तख्त-ए-तौस, मयूर सिंहासन और कोहिनूर हीरा भी छीन लिया। नादिर शाह की मौत के बाद अहमद शाह अब्दाली अफगान शासक बना और उसने दुर्रानी साम्राज्य स्थापित की। भारत पर कब्जा करने के दौरान जब उसके बेटे लाहौर में युद्ध हार गया तो उसने खुद भारत पर हमला करने की योजना बनाई। अहमद शाह अब्दाली सन 1759 के अंत तक अपने अफगान कबीलों के साथ लाहौर की जीतते हुए दिल्ली के नजदीक पहुंचा। पानीपत से पहले करनाल और कुंजपुरा में अफगान और मराठा सैनिकों के बीच युद्ध हुआ, जिसमें अफगान सेना को भारी नुकसान हुआ। इस युद्ध ने दुर्रानी को इस हद तक क्रोधित कर दिया कि उसने मराठों पर हमला करने के लिए हर कीमत पर यमुना नदी पार करने का आदेश दिया। दोनों सेनाओं के बीच महीनों तक छोटी-छोटी लड़ाइयां चलती रहीं, जिसके बाद दोनों पक्षों की सेनाएं अंतिम हमले के लिए इकट्ठी हुईं। इस दौरान मराठा सेना का खाना लगभग खत्म हो गया था। लड़ाई 14 जनवरी 1761 को शुरू हुई।
पानीपत में दोनों सेनाओं के बीच 14 जनवरी 1761 को घमासान युद्ध शुरू हो गया। इस युद्ध में गार्दी सेना प्रमुख इब्राहिम खां गार्दी ने मराठों का साथ दिया। वहीं दोआब के अफगान रोहिला और अवध के नवाब शुजाउद्दौला ने अहमद शाह अब्दाली का साथ दिया। मराठों को रसद नहीं मिल पा रही थी, जिससे उनकी सेना में भुखमरी फैल गई। वहीं अहमद शाह की सेना को अवध और रुहेलखंड से रसद की आपूर्ति हो रही थी। 14 जनवरी को सुबह करीब आठ बजे शुरू हुए इस युद्ध में दोपहर के समय तब बड़ा परिवर्तन आया जब सदाशिवराव भाऊ अपने हाथी से उतरकर घायलों का जायजा लेने लगे। इधर जब बाकी मराठा सरदारों ने देखा कि सदाशिवराव भाऊ अपने हाथी पर नहीं है तो पूरी सेना में हड़कंप मच गया, जिससे सेना का कमान न होने के कारण पूरी सेना में अफरा तफरी मच गई और सारे सैनिक भागने लगे। इसी भगदड़ में सैकड़ों सैनिक मारे गए। इस युद्ध में शाम तक आते आते पूरी मराठा सेना खत्म हो गई। अब्दाली ने इस मौके को सबसे अच्छा मौका समझा और अपने रिजर्व पंद्रह हजार सैनिकों को भी युद्ध में उतार दिया। अफगान सैनिकों ने मिलकर बचे खुचे मराठा सैनिक जो सदाशिवराव भाऊ के नेतृत्व में लड़ रहे थे, उन्हें खत्म कर दिया। इस युद्ध में कई बड़े मराठा सरदार जैसे विश्वासराव पेशवा, सदाशिवराव भाऊ तथा जानकोजी सिंधिया भी मारे गए। इब्राहिम खान गार्दी जो कि मराठा तोपखाने की कमान संभाले हुए थे, उनकी भी इस युद्ध में मौत हो गई। इतिहासकारों के अनुसार इस युद्ध में एक लाख से ज्यादा लोग मारे गए थे। पानीपत की तीसरी लड़ाई ने भारत में सत्ता के समीकरण बदल दिए। युद्ध में मराठों की पराजय के कारण मराठा सेनापति सदाशिवराव के पास प्रारंभ से ही धन का अभाव था। उनके पास एक विशाल सेना के लिए पर्याप्त भोजन सामग्री नहीं थी। इस युद्ध में मराठों की राजपूतों, जाटों और सिखों को अपनी तरफ से लड़ने के लिए राजी कर पाने में असमर्थता घातक साबित हुई। अफगानों को रोहिलखंड के नवाब और अवध के नवाब से आर्थिक और सैनिक सहायता मिल गई थी। उसे भोजन सामग्री की इतनी कठिनाई नहीं उठानी पड़ी जितनी मराठों को। उसने अपनी सेना की सहायता से मराठों की भोजन सामग्री आने के सभी मार्ग बंद कर दिए। इस युद्ध के दौरान मराठों की सेना में अनुशासन की कमी थी। इंदौर के महाराज मल्हार राव होलकर व ग्वालियर के महाराज सिंधिया के भाऊ साहिब से अच्छे संबंध नहीं थे। मल्हार राव होलकर ने पानीपत के मैदान में सुस्ती दिखाई और जब मराठों की हार हुई तो अपनी सेना सहित भाग गया। वहीं अहमद शाह अब्दाली की सेना में कड़ा अनुशासन था। अफगानों की रण पद्धति भी मराठों से बहुत अच्छी थी।
अन्य कारणों में से एक यह था कि अफगानों का तोपखाना अधिक प्रभावी था।